आज की इस वीडियो में बात करेंगे b.a 5th semester के rajniti shastra यानी political science के most important question and answer के बारे में। और आप सभी के लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आपकी परीक्षा कल परसों या फिर आने वाले दिनों में होने वाली है political science की, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिएगा, क्योंकि ये वीडियो एक तरीके से महासंग्राम होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो से ही लगभग लगभग प्रश्न आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। मैं फिर से बोलूँगा, यदि आपकी परीक्षा जो है वो 75 नंबर की हो रही है तो उसमें करीब करीब 40 से 50 नंबर के जो प्रश्न हैं वो इस वीडियो से आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। इस वीडियो में आपको बताएंगे कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर हैं जिनको आपको तैयार करके जाना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देख लीजिए, सारी जानकारी पहले पढ़ लीजिए। यहाँ पर लिखा है कि b.a तृतीय वर्ष में पंचम सेमेस्टर यानी कि 5th semester है, सब्जेक्ट rajniti shastra है, ठीक है। rajniti shastra जो है इसका सेकेंड पेपर है, जिसका पेपर होने मतलब कि राजनीति सेकेंड पेपर, जिसको द्वितीय प्रश्न पत्र, जिसका नाम है लोक प्रशासन के सिद्धांत, इसी से जुड़े सारे क्वेश्चन होंगे। जिन भी छात्रों की सेकेंड पेपर लगा है rajniti shastra का, उनके लिए वीडियो महत्वपूर्ण है। पहला प्रश्न है कि प्रशासन, अ, पर कार्यपालिका का नियंत्रण, ठीक है, मतलब जी ये, इस प्रश्न का मतलब ये है जो प्रशासन है उसके जो कार्यपालिका है उसका नियंत्रण कैसे किया जा सकता है। तो यहाँ पर उत्तर है कि प्रशासन पर नियंत्रण के लिए कार्यपालिका द्वारा निम्न कार्य किए जाते हैं, यानी कि जो प्रशासन होता है, ठीक है, अ, कार्यपालिका के द्वारा बहुत सारे कार्य किए जाते हैं जो कि निम्नवत है। और लोक प्रशासन का मतलब ये होता है कि, अ, प्र-, ठीक है, लोक प्रशासन का मतलब ये होता है कि प्रशासन यानी कि गवर्नमेंट या फिर कोई एक संबंधित एकजुट का वो भाग, यानी प्रशासन का वह भाग जो सामान्य यानी कि जो आम जनता है उसके लाभ के लिए जो होता है उसे ही हम कहेंगे लोक प्रशासन, ठीक है। इस प्रकार लिखेंगे लोक प्रशासन की परिभाषा। परीक्षा में आएगा भी, ठीक है, कि भैया लोक प्रशासन की परिभाषा लिखिए, तो आप इसी प्रकार लिख देंगे कि प्रशासन का वह भाग जो आम जनता, जो दुनिया भर मतलब कि अपने, ए, भारत भर की जो भी जनता है, ठीक है, मतलब कि प्रशासन का वह भाग जो आम जनता पब्लिक है, हम सब आप हैं, उसके लाभ के लिए हो, ठीक है, उसे ही हम कहेंगे लोक प्रशासन, ठीक है। कुल मिला के गवर्नमेंट के द्वारा लाभ हो, ठीक है, उसी को हम कहेंगे लोक प्रशासन, ठीक है। आम जनता के लाभ के बारे में सोचे, ठीक है, लाभ करे, ठीक है, उसे ही हम कहेंगे लोक प्रशासन। ओके, इस प्रश्न का उत्तर जानेंगे। प्रशासन पर कार्यपालिका के निम्न कार्य। पहला है कि शासन की नीतियों का निर्धारण करना, ये कार्य होता है। प्रशासकों की नियुक्त करना, इसी का कार्य होता है। प्रशासकों का हस्तांतरण तथा निष्कासन करना, बजट के माध्यम से नियंत्रण करना, कानून द्वारा नियंत्रण करना, अनुशासना, ठीक है, अनुशासनात्मक कार्यवाही करना, ठीक है, होते हैं प्रमुख कार्य, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी के लिए और आप तैयार करके जरूर जाएंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। अगला है क्वेश्चन कि स्वतंत्र, अ, नियामकीय उद्योग आयोग के बारे में बताइए, स्वतंत्र नियामकीय उद-, आयोग के बारे में। तो ये प्रश्न इतना महत्वपूर्ण नहीं है, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं। क्वेश्चन और उत्तर दोनों आपके समस्त प्रस्तुत है, हमेशा नहीं आता, कभी कदार पूछा जाता है, तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं। अगला बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार प्रश्न परीक्षा में आ भी चुका है कि लोक निगम क्या है।
तो लोक निगम का अर्थ है निरंतर चलता रहने वाला व्यापारिक संगठन, मतलब जो हमेशा चलता रहे, रुके ना, ठीक, कंटिन्यू, ठीक है, उसे ही बोलेंगे हम व्यापारिक संगठन या फिर लोक निगम का अर्थ। तो निरंतर चलने वाला व्यापारिक संगठन, इसमें सरकार, जनता एवं निजी उद्यमी का सहयोग होता है या अंग्रेजी के कॉरपोरेशन का हिंदी अनुवाद है। इसका अभिप्राय निम्न विशेषताओं वाले ऐसे व्यक्तियों के समूह से होता है, जो कि पहले नंबर पे है, जो एक व्यक्ति के समान कार्य करते हैं, जो एक व्यक्ति के समान कार्य करते हैं। दूसरा है वो फिर राज्य द्वारा कानून बनाकर विशेष प्रयोजन पूरा करने के लिए बनाया जाता है, या अपनी पृथक कानूनी प्रक्रिया रखता है, या अस्थायी होता है। इसमें सरकार और निजी उद्यमी का सहयोग होता है। कुछ हैं लोक निगम की विशेषताएँ जिनके बारे में, ठीक है, आपने जाना। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, परीक्षा में आने की उम्मीद है। अगला हाई लेवल का प्रश्न जो कि हमेशा आता है, इस बार भी गारंटी के साथ आएगा ही आएगा, ठीक है, इसको जरूर तैयार कर लेंगे। तो कार्यपालिका के मुख्य कार्य बताइए। तो पहला कार्यपालिका का कार्य होता है प्रशासकीय नीति का निर्धारण करना, ठीक है। और दूसरा है यानी कि प्रशासन की कुछ नीतियाँ होती हैं, कुछ पॉलिसी होती हैं, उन चीज़ को मेंटेन करना, उनको बनाना। दूसरा है कर्मचारियों की नियुक्ति एवं पदाच्युत करना, मतलब कि कोई मान लीजिए मेंबर है या फिर कोई मान लीजिए कि नौकरी करने आया है, ठीक है, एम्प्लॉय, तो उसका जो सिलेक्शन है, ठीक है, या फिर उसका नियुक्ति जो है वो कार्य होता है कार्यपालिका का। और पदच्युत का मतलब ये हो गया कि मान लीजिए समय रहते उसने ऐसा कुछ कार्य किया जिससे वो प्रमोशन के लायक है, तो उसको ऊँचे पद पे बैठा देना और साथ-साथ में उसको पद से वंचित भी करना, ये भी इसका मुख्य कार्य है, ठीक है। मतलब कि वो नौकरी पर भी रखता है कर्मचारियों को, यानी कि एम्प्लॉय को, और वो उनको ऊँचे पद पे भी उसके मतलब कि जैसे कि उसने अच्छा काम किया, उसने बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया अपने क्षेत्र में, जो भी कार्य के लिए वो एम्प्लॉय आया है, तो उसके लिए उसका प्रमोशन भी हो जाएगा और वो पद से हटा भी दिया जा सकता है, ठीक है। ये भी कार्य कार्यपालिका का ही होता है, अगर उसने कोई गलती की वो उस लायक नहीं है तो। अगला है कि निर्देश एवं आदेश जारी करना, कोई दिशा निर्देश है उसको जारी करना, ठीक है, ये कार्य होता है। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, इसलिए हम समय दे रहे हैं, ठीक है। अगला है कि कार्यों में समन्वय स्थापित करना, मतलब कि एक साथ जुट मिलके कार्य करना, ठीक है। कूटनीतिक कार्य, सैन्य कार्य, प्रशासकीय कार्य, तो ये कुछ आप चार से चार तैयार कर लीजिएगा। कार्यपालिका के चार प्रमुख कार्य, अगर आपके पास समय है तो आप छः भी तैयार कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर आता है कि छः कार्यपालिका के कार्य बताइए या फिर आता है कि चार बताइए, ठीक है। अगला प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण है कि सुशासन क्या है, चलिए इसके बारे में जानते हैं। सुशासन का सामान्य रूप से अर्थ जनता के शासन से लगाया जाता है, यानी कि जहाँ पर जनता का शासन हो, ठीक है, जनता के शासन से लगाया जाता है। इसमें आम नागरिकों के हित पर ध्यान दिया जाता है, यानी कि जो आम पब्लिक है, आप हैं, हम हैं, ठीक है, इन पे बहुत ही ज़्यादा ध्यान किया जाता है, बहुत ही कि किसको क्या समस्या है, ठीक है, किसी को गरीबी है या फिर किसी के पास रहने की व्यवस्था नहीं है, तो इसमें भाई कुछ ध्यान दिया जाता है कि हाँ भाई इसको एक अच्छा मकान या फिर मकान का मतलब कॉलोनी जो आती है उसको दिलाया, आवास दिलाया जाए, और जो भेदभाव है वो भेदभाव ना रहे। तो कुल मिला के नागरिकों के हित पर ध्यान दिया जाता है। प्रशासन सरकार का अन्य सभी अंगों में काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है, प्रशासन सरकार का अन्य सभी अंगों में काफ़ी महत्वपूर्ण है। सुशासन हमारे देश का ग्रामीण अपने संविधान को भले न जानता हो, लेकिन उसे राजस्व कर्मचारी तथा पुलिसकर्मी जरूर मालूम होते हैं कि भाई ये कौन से पद का है, ये कौन सा भाई कौन लेखपाल है, ठीक है। भले उसको नहीं पता संविधान के बारे में, लेकिन वो इतना जानता है कि भाई लेखपाल कौन है, सेक्रेटरी कौन है, एसडीएम कौन है, डीएम कौन है, तहसीलदार कौन है, और ये भी जानता है कि कौन पुलिस वाला जो है वो डीएम है, ठीक है, कौन एसपी है, कौन डीएसपी है, कौन एसआई है, कौन हवलदार है, कौन सिपाही, इतना जानता है, ठीक है, भले संविधान में नहीं जानता। तो ये सब ज़रूर मालूम होता है जो हमारी आम जनता उसकी, ठीक है, ये प्रशासन के ही अंग हैं, ठीक है। जन्म से ही बच्चा लोक प्रशासन के अधीन होता है, शुरुआत से ही, ठीक है। और लोक कल्याण जैसी कई एजेंसियाँ हैं जिनसे बच्चा लाभान्वित होता है, यानी कि बहुत सारी गवर्नमेंट की एजेंसी है लोक कल्याण की, ठीक है, जिनके माध्यम से कोई बच्चे को कोई भी मतलब कि समस्या है या फिर उस तरह की कोई बात है तो उस बच्चे को लाभान्वित का मतलब उसको लाभ दिया जाता है स्कीम के तहत, ठीक है। कुछ बच्चों वाली भी स्कीम चलती है गवर्नमेंट की तरफ से, उनके तहत इनको लाभ भी दिया जाता है मंथली हज़ार दो हज़ार, ठीक है, या फिर बड़ा हो जाता है उस हिसाब से उसके कम पैसे मिलने लगते हैं, तो ये लाभ दिया जाता है। मानवीय कार्य कलाप के सभी स्तरों पर विज्ञान की महान प्रगति होने तथा नए तरीकों के आविष्कार होने से प्रशासन तथा समाज में प्रभावशाली तालमेल लाने की आवश्यकता है। प्रशासनिक अधिकारियों एवं कर्मचारियों तथा जनता के बीच दूरी नहीं होनी चाहिए। कर्मचारी अपने जनता का सेवक समझे, ठीक, कर्मचारी अपने अपने को जनता का सेवक समझे, ठीक है, वो चाहे पुलिस का हो या फिर कोई राजस्व का अधिकारी हो, लेखपाल सेक्रेटरी को भी, तो वो जो जनता है उसका अपना सेवक समझे, ये समझे कि मान लीजिए कोई पुलिसकर्मी है आपके गांव आता है तो उसकी जिम्मेदारी पुलिस की ये बनती है कि उसको एक तरीके से अच्छे से पहले समझाए, मोटिवेट करे कि आप जो है वो एक अच्छे इंसान, अच्छे से काम करिए, किसी से लड़ाई मत करिए, किसी से छेड़खानी मत करिए, किसी से गलत व्यवहार मत करिए, ठीक है। या फिर किसी से लड़ाई हो जाती है तो पुलिस आता नहीं है, या फिर कोई उस तरह की एक्सीडेंट हो जाता, कोई मामला हो जाता तो पुलिस आता ना, तो वो किस लिए आता है? क्योंकि वो एक तरीके से जनता का सेवक के रूप में उसकी नियुक्ति हुई है, ठीक है। उसकी पोस्टिंग पुलिस में तो हुई है, वो तो एक मैटर अलग हो गया, लेकिन उसके साथ साथ उसको इस हिसाब से नियुक्ति की गई पुलिस में ताकि वो जनता का सेवक बन के उनकी सेवा करता रहे, ठीक है, ठीक है। तो तभी सुशासन की कल्पना साकार हो सकती है, ठीक है। और आजकल आप जानते हैं कि पुलिस आए है भाई क्या कर रहा है, चल यहाँ पे, सेवक नहीं समझ रहे हैं, ठीक है। वो क्या समझ रहे हैं कि हम ही हैं, हमारे पास ही पूरी पावर है और कोई नहीं है। तो लेकिन गवर्नमेंट के जो संविधान उसमें सेवक के रूप में बताया गया है कर्मचारी को, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वैज्ञानिक प्रबंधन पर फ्रेडरिक टेलर के विचार। फ्रेडरिक टेलर जो है प्रमुख राजनीतिज्ञ और समाजशास्त्री हैं, तो इनके क्या विचार हैं वैज्ञानिक प्रबंध को लेकर, वो आपको बताना है, ठीक है। उत्तर आपके समस्त प्रस्तुत है, तैयार कर लीजिएगा, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, ओके। ज़्यादा समय नहीं, इसलिए हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट करा रहे हैं बस। अगला क्वेश्चन कि हेनरी फेयोल का संगठन सिद्धांत बताइए। तो हेनरी फेयोल ने संगठन के चौदह सिद्धांतों का उल्लेख किया। तो चौदह में पहला सिद्धांत है श्रम विभाजन, अनुशासन, निर्देशन, पारिश्रमिक, श्रेणी श्रृंखला, समता, पहल करने की शक्ति, अधिकार तथा उत्तरदायित्व, आदेश की एकता, व्यक्तिगत हित, सामान्य हित में गौण, ठीक है, केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण, सु सुव्यवस्था, ये इसके चौदह सिद्धांत जो कि याद रखना है, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन आप सभी के लिए है, ठीक है। अगला है कि कटौती प्रस्ताव क्या है, ठीक है। कटौती प्रस्ताव के बारे में जानते हैं। कटौती प्रस्ताव बजट से संबंधित है या सदैव विरोधी दल द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। ये तीन प्रकार का होता है। पहला नीति विषयक कटौती, दूसरा है मितव्ययता संबंधी कटौती और तीसरा है प्रत्यात्मकता कटौती, ठीक है। ये तीन प्रकार की कटौती हो जो कि आपको ध्यान रखना है। कभी-कभी आता है वाला प्रश्न, हमेशा नहीं आता लेकिन कभी कदार आता है। अगला महत्वपूर्ण, ये कई बार परीक्षा में आ चुका है पिछले सालों में जो पेपर हुए हैं, ठीक है। संसद में प्रश्नकाल क्या है, ठीक है, तो चलिए इसका उत्तर जानते हैं। जब संसद का सदस्य जब संसद का सदस्य चल रहा हो तो प्रतिदिन पहला घंटा प्रश्नों के लिए निश्चित रहता है। संसद का कोई भी सदस्य सदन में संबंधित मंत्री से प्रश्न पूछ सकता है, उसका पूरा अधिकार है। कोई भी मंत्री उसे बेशक लीगली क्वेश्चन कर सकता है, उसका प्रश्न पूछ सकता है, उसको अगर कोई भी दिक्कत है या फिर किसी भी प्रकार का उसे मन में कोई बात खटक रही है तो, ठीक है। सामान्य रूप में प्रश्न तीन प्रकार के होते हैं, मतलब भाई तीन प्रकार के, एक होता है तारांकित तारांकित प्रश्न, दूसरा है ठीक है अतारांकित प्रश्न और तीसरा है अल्प सूचना प्रश्न, ओके। तो ये जो तारांकित प्रश्न होता है इसका मतलब होता है सदस्य को सदन में, ठीक है, मौखिक प्रश्न प्रश्न का उत्तर मौखिक रूप से चाहता है, ठीक है। तारांकित जो प्रश्न है इसका मतलब ये होता है जो सदस्य में सदन में इसका अगर किसी प्रश्न करेंगे, ठीक है, तो तारांकित प्रश्न होता है, इसका उत्तर मौखिक, ठीक है, रूप से देना होता है, ठीक है, जिसको तारांकित प्रश्न कहते हैं। और जो अतारांकित प्रश्न है इसका मतलब होता है कि बिना मौखिक, मतलब कि ये होता है कि इसमें अमौखिक तरीके, मतलब कि इसमें मौखिक तरीके से उत्तर नहीं दिया जाता, ठीक है, या फिर सदस्य सदन में मौखिक उत्तर नहीं चाहता है, तो ये होता आ, ठीक है, अतारांकित प्रश्न। अब जानेंगे हम अल्प सूचना प्रश्न, ठीक है। जो अल्प सामान्य प्रश्न है, सॉरी, अल्प सूचना प्रश्न, ठीक है। ये जो है ना वो तारांकित प्रश्न के तरह ही होता है, ठीक है। इसमें जो उत्तर है वो मौखिक रूप से उत्तर दिया जाता है, लेकिन उसमें क्या होता है, एक समय निर्धारित होता है, ठीक है। उसी समय के बीच आपको समय अवधि होती है, उसी के बीच उत्तर देना होता है, ठीक है। ये एकदम तारांकित प्रश्न यानी कि मौखिक रूप से इसका उत्तर दिया जाता है अल्प सूचना प्रश्न का, ठीक है, याद रखेंगे। लेकिन इसमें कंडीशन होती है समय की, समय के मध्य आपको देना होगा। और पॉइंट है कि तारांकित प्रश्नों का सदन मौखिक उत्तर दिया जाता है, देखिए यहाँ पर लिखा भी है, तारांकित प्रश्नों का सदन में मौखिक उत्तर दिया जाता है, ठीक है। अतारांकित प्रश्नों का उत्तर लिखित रूप से पूछा जाता है, ठीक है, लिखित रूप में, ठीक है, बिना मुंह से बोले, ठीक है, लिखित रूप में। और संबंधित मंत्री लिखित रूप से उत्तर देते हैं। और अल्प सूचना प्रश्न लोक महत्व के मामले से संबंधित है, ठीक है, लेकिन ये तारांकित प्रश्न से सिमिलर है, ये भी मौखिक रूप से दिया जाता है। अगला प्रश्न है कि प्रशासन के पांच लक्षण बताइए। तो पहला लक्षण है मनुष्य और भौतिक साधनों का समन्वय, ठीक है, नीतियों का पूर्व निर्धारण करना, संगठित मानवीय सहयोगात्मक तत्वों की प्रधानता, मानवीय प्रयासों की उचित निर्देशन, और पांच नंबर है मानवीय प्रयासों का समायोजन। ये हैं प्रशासन के पांच प्रमुख लक्षण जो कि आपको याद रखना है। प्रदत्त विधायन ये इतना महत्वपूर्ण है इसलिए इसे आप इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन प्रश्न और उत्तर दोनों है तो आपके पास समय है तो बेशक तैयार भी कर सकते हैं। लेखा परीक्षण की अवधारणा है, कई बार प्रश्न परीक्षा में आ चुका है और आपकी परीक्षा में इस बार उम्मीद भी आने की, तो चलिए इसका उत्तर जानते हैं, ठीक है। इसका उत्तर लिखेंगे कि लेखा परीक्षा वह निश्चित करती है, लेखा जो परीक्षा परीक्षा होती है, एग्जाम होता है, यह निश्चित करती है कि प्रशासक ने विधायिका द्वारा निर्धारित नियमों के अनुसार ही सार्वजनिक धन व्यय किया है या फिर नहीं है। मतलब कि जो सार्वजनिक के लिए या फिर आम जनता के लिए जो जितना धन आया है उसी नियम के अनुसार उसने पैसा को खर्च किया है या फिर नहीं किया है, ठीक है। लेखा परीक्षण के माध्यम से विधायिका के सदस्य इस बात की जानकारी प्राप्त करते हैं कि कार्यपालिका द्वारा उनके आदेशों का किस सीमा तक पालन किया गया है। मतलब जो कुछ कंडीशन नियम कानून होते हैं, ठीक है, कार्यपालिका के, ठीक है, तो उसके अनुसार वो कितने नियम और कानून का पालन किया है, किस हद तक किया है, किस सीमा तक किया है पालन, उसके बारे में बताता है, ठीक है। लेखा परीक्षण को इसलिए प्रशासन, लेखा परीक्षण को इसलिए प्रशासन पर नियंत्रण स्थापित करने वाला बाह्य माध्यम कहा गया है। इसका मुख्य लक्ष्य होता है वित्त संबंधी समस्त लेन देन का परीक्षण, लेखांकन का परीक्षण तथा उसकी सत्यता की उस वाकई में जितना भी पैसा खर्च हुआ है वो लिखित रूप में है या फिर नहीं है, ठीक है, और कितनी सत्यता है कितनी नहीं है, तो इस प्रकार लिखेंगे इसका उत्तर। लेखांकन ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार आ चुका है। तो लेखांकन का अर्थ लिखेंगे कि संगठन के वित्तीय कार्यों का समुचित अभिलेख की लेखांकन है। इसमें वित्तीय वर्ष के आय व्यय का ब्यौरा होता है। वित्तीय वर्ष का मतलब एक फाइनेंशियल वर्ष, ठीक है। फाइनेंशियल ईयर आप सभी को मालूम है कब से चलता है, ठीक है, चलता है ये, ध्यान से सुनिए आप सभी, एक अप्रैल, ठीक है, ध्यान से सुन लीजिए। वित्तीय वर्ष यानी कि जो फाइनेंशियल वर्ष होता है एक अप्रैल से ये चलता है, ठीक, कब तक? इकतीस मार्च तक। ये होता है वित्तीय यानी कि एक फाइनेंशियल वर्ष, ठीक है। इसी वर्ष के में कितनी इनकम हुई है, कितना उसमें खर्च हुआ है और उस चीज़ का ब्यौरा होता है, ठीक है। राज्य की वित्तीय स्थिति तथा उन संक्रियाओं से संबंधित तथ्यों को शीघ्रता से निर्मित करने एवं स्पष्ट रूप से प्रस्तुत करने की विधा को ही लेखांकन कहा जाता है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसकी परिभाषा। लेखा परीक्षण के कुछ उद्देश्य हैं, चलिए जानते हैं। पहला है कि व्यय का वैधानिक परीक्षण, दूसरा सरकारी व्यय को नियंत्रित करना, जो भाई ज़्यादा खर्चा हो रहा है, जो ज़्यादा धन लग रहा है, उत्तरदायित्व को निश्चित करना, वित्तीय स्थिति का आभास, बिगड़ती हुई वित्तीय स्थिति में सुधार, नियमों का अवहेलना रोकना। तो ये सब हैं लेखा परीक्षण के उद्देश्य जो कि फॉलो करेंगे तभी इसमें आगे और अच्छा काम चल पाएगा। अब अगला बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, आप सभी जानते हैं भैया, ठीक है। बजट, बजट बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है। बजट से क्या तात्पर्य है या फिर बजट किसे कहते हैं, तो इसका उत्तर लिखेंगे। बजट में वार्षिक आय यानी कि जो फाइनेंशियल वर्ष होता है एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक, ठीक है, उसमें आय कितनी इनकम हुई, कितनी खर्च हुआ है, कितना लाभ हुआ है, उसका अनुमान लगाया जाता है, ठीक है। बजट शब्द की उत्पत्ति फ्रेंच भाषा है, फ्रेंच एक भाषा है, ठीक है, जिसका नाम बजट है, ठीक है। बजट का जो मतलब कि ये जो जहाँ से आया है वो फ्रेंच भाषा से आया है, जिसका नाम है बूजट शब्द। बूजट शब्द से ही बजट आया है, शब्द से हुई है, जिसका अर्थ है चमड़े का बैग या थैला। सर्वप्रथम बजट शब्द का प्रयोग इंग्लैंड में हुआ था, इस बात को ध्यान रखेंगे, और सन 1933 में, ठीक है, जब ब्रिटिश संसद के समकक्ष वहां के वित्त मंत्री रॉबर्ट वलपोल ने अपने चमड़े के थैले से वित्तीय योजना संबंधी कुछ कागज निकालकर पेश किया तो इसे बजट की संज्ञा दी गई, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे, मेन पॉइंट है। तब ये या फिर तब से वह शब्द आय व्यय के अनुमानों के लिए प्रयोग होने लगा। बजट में आय व्यय का वार्षिक अनुमान लगाया जाता है कि कितना भैया कोई बिजनेस है या फिर कोई मान लीजिए आप लोग स्टार्टअप किए हैं या फिर चाहे वो गवर्नमेंट ही क्यों ना हो, तो उसमें ये लगाया जाता है कि भैया कितना पैसा खर्च हुआ और कितना पैसा हमारे पास था, कितना उससे लाभ हुआ, ये सब अनुमान लगाया जाता है। भारत में बजट का आरंभ 18 फरवरी 1860 को वित्त विशेषज्ञ जेम्स विल्सन द्वारा किया गया था भारत में, लेकिन ये 1860 में आया। सबसे पहले 1733 में इंग्लैंड में प्रयोग हुआ था। इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर और कॉमन क्वेश्चन है, आपको जानना भी चाहिए, ठीक है। हस्तांतरण क्या है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है परीक्षा के लिए, तो इसको भी तैयार कर लेंगे। उच्च अधिकारी जब अपने अधीनस्थ अधिकारियों को अपने उत्तरदायित्व एवं अधिकार सौंप देता है तो उसे हस्तांतरण कहते हैं। मान लीजिए कि एक देखते नहीं लेखपाल, सेक्रेटरी या फिर डीएम एसडीएम चमचे कुछ रहते हैं, वो बोलते हैं कि जाओ हम आज ड्यूटी पे नहीं हैं, हम जा रहे हैं शादी में, हम जा रहे हैं अपने किसी का बर्थडे उसमें जा रहे हैं, और मैं आपको कुछ अधिकार दे देते हैं कि अगर कोई मान लीजिए कि काम के लिए आए तो आप हमारे हस्ताक्षर और अब आप बना सकते हैं और आप हस्ताक्षर बना के उस चीज़ को प्रूव कर सकते हैं, ठीक, अप्रूव कर सकते हैं, ठीक है, तो उसे ही बोलते हैं हस्तांतरण, ठीक है। तो इस प्रकार आप इसका उत्तर लिखेंगे। अधीनस्थों को निर्धारित सीमाओं में कार्य करने के लिए अधिकार प्रदान किए जाते हैं, लेकिन उत्तरदायित्व उच्च अधिकारी का ही बना रहता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला है प्रशासन पर विधायिका का नियंत्रण, ठीक है। तो निम्न प्रकार से नियंत्रण रखे जाते हैं या फिर रखती है। पहला, राष्ट्रपति का अभिभाषण, ये भी बहुत बड़ा नियंत्रण रखती है। विधायिका प्रशासन पर निम्न प्रकार के नियंत्रण रखती है, ठीक है। राष्ट्रपति का अभिभाषण, प्रश्न पूछकर, वाद विवाद एवं चर्चा करके, काम रोको प्रस्ताव करके, अविश्वास प्रस्ताव करके, निंदा प्रस्ताव करके, संसदीय समितियां, ऑडिट द्वारा, इन सभी के द्वारा, ठीक है, विधायिका प्रशासन पर नियंत्रण रख सकती है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। पद वर्गीकरण, ये आप सभी तैयार कर लेंगे, कभी आता कभी नहीं आता, तो आप समय तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है कि लोक प्रशासन की समस्याएं। तो विकासशील देश में या फिर विकासशील देशों में लोक प्रशासन की समस्याएं निम्नवत हैं। पहला, प्रशासनिक संरचना का अभाव होना, प्रशासनिक नेतृत्व का अभाव होना, ठीक है, प्रशासन विदेशी प्रतिमान, भ्रष्टाचार की समस्या, गरीबी, ये कुछ हैं लोक प्रशासन की समस्याएं, यानी कि जो जनता को लाभ देता है उन्हीं की ये गलतियां हैं, ठीक है, समस्याएं। तो इस प्रकार लिखेंगे, आप पाँच से छः तैयार कर लेंगे। लोक प्रशासन, ठीक है, प्रशासन की समस्याएं, ठीक है। अगला है नौकर, भारतीय नौकरशाही या फिर भारत, भारत नौकरशाही की विशेषता बताइए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका उत्तर गूगल पे पढ़ लीजिएगा, फिर इंटरनेट पे। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है भैया, नवीन लोक प्रशासन के बारे में आपको तैयार करना बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि नवीन लोक प्रशासन क्या परिभाषा दीजिए। तो नवीन लोक प्रशासन एक गतिशील एवं परिवर्तनशील अवधारणा है जो आर्थिक, सामाजिक एवं राजनीतिक परिवर्तन लाने के लिए एक प्रयत्न यानी कि कोशिश की गई है, ठीक है। इसमें विकास के कार्यों को प्राथमिकता दी गई, यानी कि सबसे पहले किसी चीज़ में विकास यानी कि उसमें उन्नत हो, ठीक है। नवीन लोक प्रशासन का उद्देश्य यह अध्ययन करना है कि लोक प्रशासन सामाजिक लक्ष्यों की प्राप्त के लिए विभिन्न परिस्थितियों में किस प्रकार कार्य करत है। मतलब कि जो बहुत सारी समस्याएं हैं, बहुत सारे जो सामाजिक विकास नहीं हो पाए या फिर किसी भी क्षेत्र में विकास नहीं हो पाया है, ठीक है, तो उसका एक तरीके से विकास करना और उसका प्रावधान करना, ठीक है, कि कैसे कैसे किया जा सकता है उनका प्रॉब्लम सॉल्व या फिर किसी प्रकार का विकास नहीं हो उसको। तो ये होता है नवीन लोक प्रशासन के अंतर्गत। आप इस प्रश्न को अच्छे से तैयार कर सकते हैं और इसको बना बना के भी लिख सकते हैं, आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। नौकरशाही के प्रकार कुछ यहाँ पर प्रस्तुत हैं, ठीक है। तो एफ एम मार्क्स ने नौकरशाही के चार रूप बताए। पहला अभिभावक नौकरशाही, जातीय नौकरशाही, संरक्षक नौकरशाही, योग्यता नौकरशाही। ये हैं चार प्रमुख नौकरशाही जो कि याद रखेंगे। कार्यपालिका द्वारा शासन पर नियंत्रण, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी के लिए, ठीक है। तो ये भी आप सभी के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको भी तैयार कर ले सकते हैं, ठीक है। अगला बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है क्योंकि, क्योंकि कई बार प्रश्न ये परीक्षा में आ चुका है कि संगठन के प्रमुख सिद्धांत बताइए, ठीक है। तो कुछ सिद्धांत यहाँ पर प्रस्तुत हैं, ठीक है, संगठन के। तो पहला है प्राधिकार, दूसरा नेतृत्व, ठीक है, पद सौंपन, समन्वय, आदेश की एकता, नियंत्रण, हस्तांतरण, निर्णय लेना, ये संगठन के कुछ प्रमुख सिद्धांत है जो कि आपको याद रखना बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न है, ठीक है, और उत्तर भी आपके समक्ष प्रस्तुत कर दिया। स्टाफ से क्या तात्पर्य, ये भी कभी कदार क्वेश्चन आ जाता है, तो इसके बारे में भी जान लेते हैं। स्टाफ का शाब्दिक अर्थ है ठंडा या छड़ी होता है, ठीक है। स्टाफ का जो शाब्दिक अर्थ है वो है ठंडा या छड़ी होता है। जैसे किसी बुढ़े व्यक्ति को चलने के लिए छड़ी की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार विभिन्न प्रशासनिक कार्यों को संपन्न कराने के लिए स्टाफ की आवश्यकता होती है, ठीक है। स्टाफ सूत्र को किसी प्रकार की आज्ञा नहीं दे सकता है और उसका कार्य सिर्फ सूत्र को उसके कार्यों में सहायता देना होता है, ठीक है। स्टाफ के अंतर्गत कुछ मुख्य कार्यपालिका की सहायता हेतु तो उनके विभागों व इकाइयों का गठन किया जाता है, ठीक है। आधुनिक युग में राज्य की कल्याणकारी अवधारणा के फलस्वरूप कार्यपालिका के कार्यों में बहुत अधिक वृद्धि हो गई है, ठीक है। ये सभी कार्य अकेले कार्यपालिका द्वारा संपन्न नहीं किए जा सकते हैं, इन कार्यों को संपन्न कराने हेतु स्टाफ की आवश्यकता होती है। तो इस प्रकार लिखेंगे स्टाफ के बारे में। क्वेश्चन पिछले साल आया, इस बार भी उम्मीद है आने की, एक आध क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इस, ठीक है, लोक प्रशासन और व्यक्तिगत प्रशासन में अंतर, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है, तैयार कर लीजिएगा, ओके। संगठन के प्रमुख आधार, ये भी महत्वपूर्ण है। पहला आधार उद्देश्य का आधार, प्रक्रिया का आधार, व्यक्तिगत आधार या फिर व्यक्ति का अधिकार, क्षेत्र का अधिकार, ये भी महत्वपूर्ण है। संगठन की परिभाषा, ये तो हाई लेवल का है ही, ठीक है, परीक्षा में आने की पूरी उम्मीद है। विकास प्रशासन, ये भी परीक्षा में कई बार रिपीटेड है और विकास प्रशासन की कुछ प्रमुख विशेषताएं प्रस्तुत हैं, ये भी तैयार कर लेंगे, ठीक है। लोक प्रशासन कला के रूप में, ठीक है, लोक प्रशासन से जुड़ा कई सारे प्रश्न, ये आपके सब्जेक्ट का ही नाम है लोक प्रशासन, मतलब प्रश्न पत्र का ही नाम, तो सिंपल सा बात है कि भैया इससे जुड़े क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, ठीक है। स्टाफ से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, जरूरी नहीं कि हो सकता है जैसे सूत्र में अंतर बताइए, फिर स्टाफ किसे कहते हैं, स्टाफ के बारे में बताइए, ऐसा प्रश्न देखने को मिल सकता है, ओके। लोक प्रशासन की परिभाषा ये हाई लेवल का है, ये मैंने बता ही रखा है, ये बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न है, इसका उत्तर जरूर तैयार कर लेंगे। लोक प्रशासन दो शब्दों से मिलकर बना, पहला लोक, दूसरा प्रशासन, ठीक है। प्रशासन शब्द अंग्रेजी के एडमिनिस्ट्रेशन का हिंदी रूपांतरण है, जिसका अर्थ है प्रबंध करना, ठीक है। और लोक प्रशासन का अर्थ लोगों के लिए प्रबंध करना, ठीक है। लोक प्रशासन का अर्थ है लोगों के लिए प्रबंध करना। प्रशासन में शासन तथा सेवा दोनों का भाव पाया जाता है। वुडरो विल्सन के अनुसार कानून का वृहत एवं संगठित अध्ययन ही लोक प्रशासन है, ठीक है। तो अलग-अलग विद्वान के अनुसार अलग-अलग इसकी परिभाषा है, जैसे कि लोथल गलिक के अनुसार इसकी अलग परिभाषा है, साइमन के अनुसार अलग परिभाषा है, ठीक है। तो इस प्रकार लिख सकते हैं। लोक प्रशासन का अगर सिंपल सा अर्थ आप लोग यहाँ पर देखें, लोक, लोक का मतलब होता है जनता, प्रशासन का मतलब आप लोग जानते हैं कि अंग्रेजी शब्द के एडमिनिस्ट्रेशन का हिंदी रूपांतरण है, जिसका अर्थ होता है प्रबंध करना, ठीक है। तो लोक प्रशासन का सिंपल सा अर्थ है, ही अर्थ है, और परिभाषा आपको मैंने बता ही रखी है, ठीक है, कि ठीक है, प्रशासन का वह भाग जो आम जनता, आम पब्लिक जो है देश की, उसके लाभ के लिए किए जाते हैं, ठीक है, जो भाग होता है, ठीक है, वही हम, उसे ही हम लोक प्रशासन कहते हैं, ठीक है, आम जनता के लाभ के लिए, ठीक। चलिए, तो इसी प्रकार के आपकी परीक्षा में प्रश्न बनेंगे और आएंगे भी। जो जो मैंने बताया है काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन आपकी परीक्षा में साबित होंगे। और ये पूरी की पूरी पीडीएफ है, इसको हम Telegram व्हाट्सएप पर प्रोवाइड करा देंगे। यदि इनमें दिए गए प्रश्न के उत्तर जो दिए गए हैं दोनों को तैयार करके जाते हैं तो आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।